असलाव वालेकम दोस्तो नूरानी खबरों में हम आप सभी का इस्तक्पाल करते हैं दोस्तो महला सोशक्ती करड कितना जरूरी है इसका एहसास खासतोर से तब होता है जब हमारी बेटियां दुनिया भर में विजय पता का फैराती हैं तब हमें उन पर नाज होता है पूरा देश फक्र करता है यहां भी ऐसी ही बेटियों को सम्मानित करने के लिए आल इंडिया महला इंपावर्मेंट पार्टी ने एक अवार्ड शो का आयोजन किया जिसका नाम भी रखा नाज इस कारिक्रम में फिल्मी सितारों की महफिल सजी जिसमें मशूर अदाकारा जीनत अमान हैलन समेथ नेहा धूपिया ने हमारा सिर गर्प से उचा कर दिया इसमें टेनिस की सर्ताज सानिया ने तो मानू भरोशा दिलाया कि बे देश का पर्चम हमेशा शिखर पर लहराती रहेगी इस अबाड समारो में पहुँची फॉरा खान एलीना डी क्रूज पार्शुगाई का अलका यागनिक समेथ बॉलीवुड के मश्रूर सितारे भी मौजूद रहे जिनमें सुनील सेटी, आफताब सिवदासानी, सुहेल खान, बॉबी देओल, वर्ल्ड रेसलिंग एंटरेंडमेंट के चेंपियन खली ने भी सालिया इस मौके पर ओल इंडिया महला एंपावर्मेंट की प्रेशिडेंट डॉक्टर नहरा सेख ने पुढ़ें अपने हाथों से नाज अभाट से सम्मानित किया इस मौके पर अभिनेता सुनिल सेख्टी ने कहा कि नारी से दुनिया है, नारी दुनिया से नहीं है, वो पूजनिय है नारी सम्मान और उसका प्रोथसाहन न सिर्फ उनकी होशला अफजाई करता है बलके उन्हें आत्म रिभरता की ओर भी आगे ले जाता है इस पूरे कारिकर्यम के आयोजन करता पुनीत धंडा और बिनीत धंडा ने सभी महमानों का आभार जताया और कहा कि बे महलाओं के सम्मान में ऐसे आयोजन करते रहेंगे आप अजात पिलन भी मिटेंट प्रूम थेह चो बिन अजहर की जहर प्सशब बे सहिती थां विर मैं अपुआ ऑड़ी बीडियन कống सिस्या ओंडा थे बर की था सा म compete всп kissing म 완去 वान का क्वड और मच्ण सेंथ खूओंब थे हैं आप Marx यहार ँप्रोव को destin, जोसे पेडि़ नहीं तो जोगाए टी में प्राइब को चाहिए, यंज कैसे कि नहीं आए लूब इस अब दोड़ कोई तूजब एक जान जाए लूब एक जानए लूबर्टेंगा कि विल्वारकार सकते लूबर्टेंगा जोबर्टेंगा क्यों दोड़ा जाए हो जाए बेड़ सिर्टी है और बिजैने जी श्यानग और बिश्ताइब है करा दो मैं। गुछेशन बिए बिए इन चीजर्गे। आपा थक्टोर भीडिए दो क्लिए कर दो कृब्सी एगे हूर पूंग। है अजर रहुग चाहँते हुजौन पंडेमरी प्रत दिए टीफ रूल्ग टोर्थे फिस अच्राइबुन थे को अन्हें दोड़ियों भी अइसे हुग को अजिरों कर दोस्केछ्टी आफ वेस्टरु आपकेड़ी आपटाने पार साउर आपके जला कोई आपकेश्टरियों कि आप लोटेंशन मज लेना उपर नीचे करेर में होते रहता मैं दूना तो तब से सक्सेस हो आपा थांक यू सो मुझ थांक यू आपा और थांक यू विनीत आप पुनीत पहले मुझे बता लगा कि एक हस्बंट है और एक वाइप है मुझे लगा को जो दो हस्बंट से बात कर रहे हुग है और थांक यू सो मुझे पुछा जाता है कि विमिन एपावमेंट के लिए आप क्या करी है तो मेरे तीन बच्चे हैं दो बेटिया है एक बेटा है और मैं अपने बेटे को एमपावर करी हूँ ताके वो बड़े होकर लेडिस की रिस्पेक करें उन्हें उन्हें एक्वली करें और कभी रसोचे के वो लेडी से सुपीर है तो I think we all need to empower our funds I am George, who is just supporting all the women Well firstly good evening, thank you for the award I am infinitely surprised and don't feel that I am worthy of it but thank you Dr. Sheth, thank you for having me here first time I am meeting you And Puneet and Vineet thank you so much, this is an honour, I think it is just an honour just to be here with all these lovely ladies, my lovely Athea there Where all women have the right to choose, whatever it is that you want to do in your life, you know women should have the right to choose I don't think I do very bold roles, I don't know any other woman, you know a woman who is not bold, you know what I mean and I think as an actor one just performs a role that I give it to them But thank you so much for this for this commemoration, it's a huge honour to be here, thank you By the way, I will choose Sixties or seventies may glamour ko milai chehra, jisne filmy pardhe peh tufaan la diya Karol binho ki dhargan benne wali is sabardust pancara ne, hindustani filmo me apna naam sunhare aksharo me likhwa diya hai Zina Taman ji, na saif glamouros rose, belkhi kai saare sanjida rose ke liye bhi cha na Zina Taji ko naaz ka salam Zina Taji ko naaz ka salam Hindi ki roti hai, toh rudu ka nibaala hai Mujhe hai piyar dhonu se magar, ye bhi hakikat hai Mujhe hai piyar dhonu se magar, ye bhi hakikat hai Lata jub lard kha'dati hai, haya nahi hi saambhala hai Mujhe hai piyar dhonu se magar, ye bhi hakikat hai Mujhe hai piyar dhonu se magar, ye bhi hakikat hai Mujhe hai piyar dhonu se magar, ye bhi hakikat hai